नमस्ते बच्चों आज की हिंदिक अक्षा में आप सब लोगों को हार्दिक स्वागत। आश्रम अशोक गुजराती द्वारा लिगिद जल बैंक नामक एक वेंगी लेग पढ़ेंगे। विगराल जल संगड की समस्या के बारे में अशोक गुजराती का वेंग्य लेग है जल बैंक। इसमें लेगक उबहास करता है कि ऐसा जमाना आएगा यदि हमें ज्यादा पानी मिलता तो जल बैंक में जमा कर देता या सावदी जमा योजना में निक्षेप करता। तो बच्चों सबसे पहले हम अशोक गुजराती के परजे करेंगे। अशोक गुजराती का जन्म 26 जुलाई 1947 को महाराष्ट के अकोला जिले के अकोड कस्बे में हुआ। अंगुली हीन हतेली तुम क्या जानो पंची से उडान स्रिष्टी की रजना काल के कमाल लालची भालू जंगल में चुनाव आदी उनके प्रमुक रजनायें है। केंद्रिय हिंदी निदेशालाई का पुरसकार महाराष्ट राज्य हिंदी साहित्य अकादमी पुरसकार आदी से वे पुरसक्रद है। तो बच्चों देखिए वेंग्य लेक जल बैंक अशोक गुजराती बाल्टी बाल्टी पानी लाते हुए मैंने जागी आंखों सपना देखा कि चप्पे चप्पे पर जल बैंक खुल गए है। आपको महले वालों से कुछ ज्यादा पानी हासिल हो गया है। चिंदा की कोई बात नहीं जाइए और जल बैंक में जमा कर दीजिए। मान ले कि आपको दस बाल्टी अधिक मिल गया है तो शुद्धदा के परिक्षणों के उबरांद बैंक के लोकर में रख कर एक माह बाद नव बाल्टी हुआ बैंक का। बैंक की इमारत के उपर बड़ी बड़ी टंगियम है। वे सूद भी देते हैं। सावदी जमा योजना में साल भर बात दस बाल्टीों के बदले ग्यारव। सावदा महेंगा नहीं है। वैसे भी आशकर जिनके पास पानी है वे पानीदार हो रहे है। यह तो आम जन्दा है। जो पानी पानी हो रही है बिना पानी के। तो बच्चों इस बाग पर कुछ नए शब्द है। देखें हासिल होना टु अर्ण। शुद्धदा प्यूरिटी। टंकी वाटर टैंक। सूध इंटरस्ट। सावदी जमा योजना फिक्सट डपोसिट। सावदा वियापार। पानीदार रस्पेक्टेबल। प्रस्टत पाटबाग द्वारा लेगग उबहास करता है कि ऐसा जमाना आयेगा यदि हमें ज्यादा पानी मिलता तो जल बैंग में जमा कर देता या सावदी जमा योजना में निक्षेप करता जल दुरलबदा आश की विगट समस्या है। ऐसी स्थिदी में जल बैंग की संगलपना उजद है। लेगग ने सपना देखा कि चप्पे चप्पे पर जल बैंग कुल गए है। बैंग की इमारत के ऊपर बड़ी बड़ी ठंगियम है। बैंग सूद भी देते हैं। देस बाल्टी पानी बैंग में जमा करने पर सावधी जमा योजना में साल भर बाग 11 बाल्टी मिलेगी। लेग कहते हैं कि वैसे भी आशकल जिनके पास पानी है वे पानीदार हो रहे है। आम जन्दा है जो पानी पानी हो रही है बिना पानी के तो बच्चों लेगक यहां हमसे कहते हैं कि अगर आपके पास ज्यादा पानी है तो आपको जल बैंग में निक्षेप कर सकता है अगर आपके पास पानी नहीं है तो सूध भी बैंग देती है So students, Gelbank is a sarcasm written by Ashok Bujrati. This chapter describes the problem of water scarcity faced by the future generation. The chapter begins like this. While the author was coming with a bucket of water, he saw that water banks have started in the nooks and corners of that area. Now, there is no need to worry if you get more water from the neighbours because you have the option to deposit that extra water in the water banks. Suppose you get 10 buckets of water. You can keep it safely in the bank lockers after ensuring its purity. There are lots of water tanks in the top of these buildings. Banks will give water also for interest. The customer will get 11 buckets of water for a fixed deposit of 10 buckets of water. After one year, today, those who have water at home are considered to be proud. But the ordinary people wander in search of water. Asok Gujrati, the first part of the government is completed. हो चुकी है धन्यवाद